हेलो बेटा, six science non-coaching class में बेटा हम रीड कर रहे हैं चैप्टर 9। ठीक है, क्या था हमारा chapter 9? Living organisms and their habitats. ठीक है बेटा, तो हमने ये चैप्टर स्टार्ट कर दिया था और इसमें हमने living, non living things and climatic conditions के बारे में अपने पिछले क्लासेस में हमने पढ़ा था। ठीक है बेटा, अब हम आगे देखते हैं। उसके साथ साथ बेटा आप अपनी जो वीडियो आती है उनको रेगुलरली देखते रहें। ठीक है बेटा, आगे देखो, try to remember the first change that you have seen in the hill station और डेजर्ट्स। ठीक है, आप देखो आपने दो जगह, दो प्लेसेस की विजिट की है। ठीक है, किसी हिल स्टेशन की या किसी डेजर्ट प्लेस की, तो आपको उनमें क्या डिफरेंस लगा है, ठीक है, क्या चेंजेस आपने वहाँ पे देखे हैं, तो वो दोनों में जो आपने फर्स्ट चेंज जो मेजर किया वो सबसे पहले आप याद करने की कोशिश करो। सबसे पहला चेंज, अगर हम कहीं भी जाते तो क्या लगेगा, यहाँ पे तो बहुत ठंडी है और यहाँ पे तो बहुत गर्म है, ऐसा ही महसूस होता है सबसे पहले। Mountains are colder and deserts places are warmer than the plains. ठीक है, जैसे हम जहाँ जिस एरिया में रहते हैं उससे क्या डिफरेंस होगा बेटा इनमें, जो पर्वतीय क्षेत्र होते हैं, माउंटेन्स होते हैं, वहाँ पे ठंड होती है, लेकिन जो मरुस्थलीय क्षेत्र होते हैं, रेत के जो टीले होते हैं, वहाँ पे गर्मी होती है। Second change, the plant and animal are so different in these places. दूसरा चेंज क्या होगा बेटा, प्लांट और एनिमल भी क्या होंगे यहाँ पे, डिफरेंट होंगे। In mountain we see trees such as oak, pines and deodar. ठीक है, क्या बोलते हैं, देवदार के पेड़ होते हैं, लंबे लंबे पेड़ देवदार के होते हैं। ये सब पेड़ कहाँ मिलेंगे बेटा, माउंटेन्स में। जबकि जो प्लेन में है कैसे ट्रीज मिलते हैं हमें, नीम है, पीपल है, मैंगो है, बनियन ट्री है। ठीक है, similarly the animal found in the mountains are also different. In desert the common plants are babool, cactus etcetera, animal are camel, sheep, goat etcetera. अब अगर हम डेजर्ट के रेत वाले क्षेत्र में चले जाएं तो वहाँ पे क्या मिलेंगे बेटा, कांटे वाले पेड़ मिलेंगे, है ना, बबूल है, कीकर है, कैक्टस है, क्योंकि इनको पानी नहीं चाहिए। ठीक है, ये कम पानी में भी सर्वाइव कर लेते हैं। और अगर हम एनिमल्स की बात करें तो ऊँट है ना, इसमें अपने मरुस्थल में कौन रहता है, ऊँट ही रहता है। उसके पाँव ऐसे होते हैं कि वो उसको वहाँ पे रहने के लिए कैपेबल बनाते हैं। ठीक है, भेड़ हैं, बकरी हैं, ये सब इस एरिया में रहते हैं। In deserts camels are seen ploughing the fields and pulling the carts. जो गाड़ी होती है उसको खींचते हैं, जो खेत होते हैं उनको जोतते हैं। ठीक है, so we can conclude that in different place of the country the places are having different climatic condition. तो इस तरह से हम क्या बता सकते हैं कि बेटा अलग-अलग जो कंट्री हैं, ठीक है, वहाँ पे अलग-अलग जगह हैं, उनका अलग-अलग क्लाइमेट होगा। ठीक है, आगे चलते बेटा, some places are hot and dry. कुछ प्लेसेस क्या होते हैं बेटा, हॉट और ड्राई होते हैं, गर्म होते हैं और सूखे होते हैं। Some places are cold and humid, जबकि कुछ प्लेसेस क्या होते हैं, बहुत ठंडे होते हैं, लेकिन वहाँ पे ह्यूमिडिटी ज़्यादा होती है, यानी कि मॉइस्चर की प्रेजेंस एयर में ज़्यादा होती है।
Different places have different animals and plants, why? अलग अलग जगह पे एन, जो एनिमल है, जो प्लांट है, वो डिफरेंट होते हैं। ऐसा क्यों होता है? Because a place is suitable for animal if it provide food, shelter and comfort. ठीक है, क्यों होते हैं बेटा? क्योंकि एक प्लेस के हिसाब से क्या होता है, उस एनिमल को क्या मिलता है, वहाँ पे रहने के लिए खाना मिलता है, ठीक है, वहाँ पे क्या मिलता है, उसका शेल्टर मिलता है, उसका आवास होता है, उसके अलावा उसको कंफर्ट फील होता है। ठीक है, for example one place is suitable for one organism but not for the other. हम अगर एग्जाम्पल लें तो बेटा किसी भी एनिमल की अगर हम बात कर ले तो हो सकता है किसी एक एनिमल के लिए ये जगह सुटेबल है तो किसी दूसरे एनिमल के लिए जगह सुटेबल नहीं है। किसी भी ऑर्गेनिज्म की हम ये बात कर सकते हैं। अब अपने पास पेंगुइन है, ठीक है, वो कोल्डन एरिया में, कोल्ड एरिया में रहते हैं, जबकि अपने पास कैमल का एग्जाम्पल ले, गोट का एग्जाम्पल, ये क्या रहते हैं, डेजर्ट प्लेसेस में सर्वाइव कर लेते हैं। ठीक है, a fish can survive easily in water but not on land. जैसे अपने पास मछली होती है, वो किसमें रह सकती है बेटा, पानी में रह सकती है, लेकिन वो लैंड पे, धरती पे वो नहीं रह सकती। On the other hand a dog can survive easily on land but not in water. दूसरी जगह अगर हम बात करें, डॉग की बात करें, तो वो लैंड पे अच्छे से सर्वाइव कर लेता है, लेकिन वो पानी में सर्वाइव नहीं कर पाता। ठीक है, तो उसमें क्या होता है बेटा, अलग-अलग उनके पास वो चेंजेज हैं जिसकी वजह से वो उस क्लाइमेटिक कंडीशन में अडेप्ट कर पाते हैं। ठीक है, उसको अपने उसके अनुसार वो ढाल पाते हैं। ठीक है, जैसे मछली होती है, ठीक है, किससे सांस लेती है, वो गिल्स से सांस लेती है। ठीक है, और उसकी बॉडी जो शेप होती है वो अपने आप ही स्ट्रीमलाइन बॉडी होती है, यानी कि उसका मुंह छोटा होता है लेकिन बीच का हिस्सा और पीछे का, बीच का हिस्सा बड़ा होता है, और उसकी पूंछ और सिर क्या होते हैं बेटा, छोटे होते हैं, जिस वजह से क्या होती है बेटा, वो इजीली फ्लो कर पाती है वाटर में। ठीक है, इसलिए वो इजीली पानी में सर्वाइव कर पाती है। तो इसी बेसिस पे कुछ चीज़ें होती है बेटा जिनके कारण वो क्या करते हैं, ऐसी कंडीशन में सर्वाइव कर पाते हैं। ठीक है बेटा, तो आपको यहाँ तक का जो चैप्टर है आपको रीड करना है इस क्लास का, इससे आगे हम करेंगे अपनी नेक्स्ट क्लास में। ठीक है बेटा।